नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आप देख रहे हैं TechFront और आज की उस वीडियो में हम जानने वाले हैं Google Classroom के बारे में, क्योंकि google के द्वारा प्रोवाइडेड किया गया है फ्री में। और अगर आप उसका एक वैलिड तरीके से उपयोग करना चाहते हैं तो यूनिवर्सिटी या फिर स्कूल्स को उसके लिए एक जी स्वीट पे रजिस्ट्रेशन करना होता है, उसके बाद और उसको कई फीचर्स के साथ आप उसका उपयोग कर पाएंगे। तो अगर आप पहली बार Google Classroom चला रहे हैं तो आप अपने सर्च बार में classroom dot google dot com search करें और ये आपके पास खुल जाएगा आपके डिस्प्ले में Google Classroom। और अभी आपको साइन इन कर लेना है आपके आईडी से। तो हमने साइन इन कर लिया अपने आईडी से और हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। और यहाँ पे क्रिएट और ज्वाइन क्लास का ऑप्शन मिल जाता है प्लस वाले साइन के पास। यहाँ से आप क्लास ज्वाइन या क्रिएट कर सकते हैं। बाईं ओर आपको अपने सारे क्लासेस मिल जाते हैं, जो जो आप क्लास क्रिएट किए होते हैं या फिर जो जो आपके ने इनरोल कर रखा है वो आपको इस लिस्ट में मिल जाएगा। और उसके बाद कैलेंडर, आर्काइव्ड क्लासेस और सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाता है। इसमें आपको google प्रोफाइल का सेटिंग्स करना होता है और नीचे रिसीव ईमेल्स नोटिफिकेशन का जो है सो सारा आपको सेटिंग मिल जाता है, जिसे आप टॉगल करके ऑन या ऑफ कर सकते हैं। अभी हम सबसे पहले क्लास क्रिएट करेंगे। यहाँ प्लस वाले साइन पे क्लिक करके ज्वाइन क्लास नहीं, क्रिएट क्लास करना है हमें। और क्रिएट क्लास करने के लिए देखिए पॉपअप आ रहा है। अगर आप एक स्कूल यूनिवर्सिटी चला रहे हैं तो उसके लिए आप एक free G suite for education account पे अपना साइन इन रजिस्ट्रेशन करवाएं। आपके पास जी स्वीट एजुकेशन का अकाउंट नहीं है तो आप सीधे इस वाले पे क्लिक कर दें, I read the understand above notice, और आप जो है सो Google Classroom स्कूल या यूनिवर्सिटी के लिए यूनिवर्सिटी पे नहीं चला रहे हैं, उसके लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है और कंटिन्यू कर दें। उसके बाद आपको मिल जाता है क्लास नेम का, ये रिक्वायर्ड है, इसमें आपको नाम डालना ही होगा क्लास नेम का, तो आप अपना क्लास नेम इसमें दे दें। मैंने हिंदी लर्निंग दे दिया और सेक्शन इसमें दे देना है आपको। ये सब आप बाद में भी सेटिंग्स कर सकते हैं। तो अभी हम इसमें कुछ दे देते हैं और सब्जेक्ट हिंदी, रूम अपना दे देना है जो कुछ, और फिर क्रिएट पे आपको क्लिक कर देना है और ये हमारा क्लास क्रिएट कुछ समय में हो जाएगा। ये दस पंद्रह सेकंड तक कर लेता है।
और ये देखिए हमारा क्लास क्रिएट हो गया है। और यहाँ आपको ये कुछ पॉपअप्स दे के आपको बताते रहेगा क्या क्या कुछ करना है। तो आप यहाँ से स्ट्रीम वाले टैब में आपको अनाउंसमेंट कर सकते हैं, कुछ भी क्लास में कुछ भी आपको मैसेज करना हो अपने क्लास में तो आप डायरेक्टली स्ट्रीम से कुछ भी आप मैसेज कर सकते हैं। और शेयरिंग भी अगर कुछ करना चाहें तो यहाँ से आप कर सकते हैं। और ये जो सबसे पहले ऊपर आपको ये थीम्स दिख रहा है, यहाँ आप अपना अपलोड फ़ोटो करके भी इसका थीम्स चेंज कर सकते हैं। और यहाँ डिफ़ॉल्ट जो प्री क्रिएटेड थीम्स होता है वो वो भी आप सेलेक्ट करके यहाँ अपना ये ऊपर वाला थीम्स चेंज कर सकते हैं। तो अभी मैं एग्जांपल के लिए ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट क्लास थीम पे क्लिक कर दिया और देखिए हमारा ये ऊपर का थीम्स चेंज हो गया है। और यहाँ आपको क्लास कोड ऊपर में देखने को मिल जाता है। अगर आप इसका बड़ा साइज़ देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कीजिए डिस्प्ले पे और ये आपको क्लास कोड का लार्जर साइज़ दिखाई देगा, जहाँ से आप इजीली इसे देख करके इसे शेयर कर पाएंगे। इससे आपके students क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं बहुत आसानी से और आप इसे शेयर करके इसे इसे चेंज भी कर सकते हैं और इसे डिसेबल भी कर सकते हैं। और ऊपर क्लास का नेम लिखा होता है और ये सेक्शन हो गया। यहाँ आपको एक आइकन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करते ही आपको और थोड़ा डिटेल्स देखने को मिलता है, रूम्स और सब्जेक्ट देख सकते हैं आप यहाँ पे। और ये upcoming no work due in soon, यहाँ अगर कैलेंडर में कोई वर्क ड्यू है तो यहाँ आपको दिखता है। और देखिए अभी मैं आपको कुछ शेयर करके दिखाता हूँ क्लास में। Share share something with your class, अभी कोई student नहीं जुड़ा है मैंने, इसलिए कुछ नहीं दिखा रहा है। और ये क्लास वर्क में आप क्लास में जो जो भी काम होता है क्लास का वो सब आप इसमें कर सकते हैं। और क्लास ड्राइव फोल्डर भी आपको एक ड्राइव पे मिल जाता है अलग classroom फोल्डर नाम होके। और google कैलेंडर में ये आप सारा कुछ देख सकते हैं, किस दिन क्या कौन सा assignment है या कौन से quiz हैं जो स्केड्यूल किया गया है और कौन सा ड्यू है काम आपका, ये सब आप कैलेंडर में देख सकते हैं। और यहाँ जो क्रिएट पे क्लिक करके आप क्लास में क्रिएट कर सकते हैं बहुत सारे कुछ। आप देख सकते हैं assign work to your class here, assignments आप देख सकते हैं, क्वेश्चंस दे सकते हैं और Topics भी चूज करके ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। और चलिए हम अभी क्रिएट करते हैं अपने क्लास के लिए कुछ। आ, पहले तो आप सारा टैब दिखा देता हूँ आपको। ये पीपल वाले टैब में जो teachers होते हैं उनकी ऊपर में लिस्ट होती है और नीचे students की। यहाँ से आप students को इनवाइट कर पाएंगे या उनका मैनुअली नाम ईमेल एड्रेस दे करके। तो अभी मैं एक ईमेल एड्रेस देता हूँ students को जोड़ने के लिए। लेकिन ज़्यादा बेहतर होता है कि आप वो अपना आईडी जो है सो आईडी ये कोड जो है क्लास कोड इसे शेयर कर दें students को, तो ये ज़्यादा आसान होता है students को क्लास में जुड़ने के लिए। मैनुअली से ज़्यादा बेहतर मुझे ये लगता है। तो आप इसे शेयर कर सकते हैं अपने students के बीच और वो इस कोड के ज़रिए जुड़ पाएंगे आपके क्लास में। तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, अभी पहले मैं एक जोड़ के दिखाता हूँ मैनुअली। इस पर मैं ईमेल डालूँगा students का। ईमेल डाल के उसके बाद जो इनवाइट का ये ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अभी इस students के, अभी मैंने जिसका ईमेल डाला उस पर ईमेल गया होगा और ईमेल से ये क्लास ज्वाइन कर पाएगा। तो चलिए हम जाते हैं students वाले व्यू में और पहले हम जाएंगे ईमेल्स में। तो देखिए ईमेल आ गया है, अभी यहाँ से मैं ज्वाइन कर दूंगा। देखिए ये बता रहा है आप को इनवाइटेड किया गया है हिंदी लर्निंग के लिए और आपने जिस ईमेल से साइन इन किया है वो ईमेल यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ से आप ज्वाइन कीजिए तो ये क्लास ज्वाइन हो जाएगा। और देखिए ये सारा कुछ आ गया है मेरे सामने। और यहाँ से आप ये student व्यू है और यहाँ पे students को तीन टैब देखने को मिलते हैं, स्ट्रीम, क्लास वर्क और पीपल। ये students भी देख सकते हैं इसमें उनके teachers को। और ये क्लास वर्क का टैब मिल जाता है उन्हें, जो भी उनको क्लास में क्लास वर्क दिया गया होता है वो सब इसमें देख सकते हैं। और स्ट्रीम में डायरेक्टली अपने teachers के साथ चैट कर सकते हैं या उनके सारे क्लास के जो मेंबर्स होंगे, क्लास के जो students होंगे वो सारे इस स्ट्रीम वाले टैब में सब कुछ देख सकते हैं। और यहाँ आपको ड्यू डेट मिल जाता है। अभी मैं चलता हूँ teachers व्यू पे। देखिए वन student यहाँ पे दिख गया है, उसने ज्वाइन कर लिया है क्लास। अब हम स्ट्रीम वाले टैब पे आएंगे और share something with your class, अपने क्लास के साथ चाहता हूँ कुछ शेयर करूँ तो यहाँ पे आप क्लिक कर देना है। और इसमें अगर आपको अगर दूसरे क्लास भी होते हैं तो यहाँ पे आपको चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। अभी एक ही क्लास है इसीलिए वो क्लिकेबल नहीं है। और यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं सारे students को ये मैसेज शेयर करना है या फिर एक सेलेक्ट, अगर आपके यहाँ ज़्यादा students होंगे तो आप उसे क्लिक कर पाएंगे और अलग-अलग students को भी भेज पाएंगे। यहाँ पे ऑल पे सेलेक्ट कर रखा है मैंने, इसलिए तो सारे students को जाएगा ये मैसेज। यहाँ पे आप मैसेज कर देना है जो भी कुछ आपको लिखना हो। और यहाँ पे जो है सो अटैचमेंट अभी आप कुछ करना चाहते हैं अटैच, तो फाइल्स यहाँ पे आप google ड्राइव से या फिर लिंक भी डायरेक्टली दे सकते हैं और फाइल्स भी अपलोड कर सकते हैं अपने पीसी से या फिर फ़ोन से। और यूट्यूब का भी वीडियो डायरेक्टली यहाँ पे आप सर्च करके या यूआरएल से सेलेक्ट करके दे सकते हैं। अभी मैं यहाँ पे एक फ़ाइल अटैच कर देता हूँ।
ये अटैच हो गया और यहाँ पे आप और भी अगर कुछ ऐड अटैच करना चाहते हैं, ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं जितना कुछ आपको शेयर करना हो। और यहाँ से आप डायरेक्टली पोस्ट कर सकते हैं अभी कभी अगर आपको करना हो यहाँ तो आप यहाँ से स्केड्यूल कर सकते हैं या फिर सेव ड्राफ्ट कर सकते हैं आगे कभी अगर आगे का प्लान है तो। इसके लिए मैं अभी पोस्ट कर सकता हूँ डायरेक्टली, तो मैं अभी पोस्ट करूँगा और ये मेरे students को भी चला जाएगा। पोस्ट क्रिएटेड वो भी स्ट्रीम वाले टैब में देख पाएंगे, जो टीचर के द्वारा ये एक पोस्ट किया गया है स्ट्रीम वाले टैब में। तो अभी हम चलते हैं students वाले व्यू में। देखिए स्ट्रीम वाज अपडेटेड, यहाँ आपको शो कर देना है। तो या फिर अगर आपको नहीं दिख रहा है तो आप रिफ्रेश भी कर सकते हैं डायरेक्टली यहाँ से, तो आपको दिख जाएगा। ये देखिए तुरंत दिख गया है complete, complete chapter of science. यहाँ पे जो मैंने फाइल अटैच किया था वो भी students को दिख रहा है, तो students यहाँ पे क्लिक करके इस फाइल्स को देख सकते हैं। और यहाँ पे क्लिक करके इसे का लिंक को कॉपी करके या भी आप बाकी जो रिपोर्टिंग वगैरह का ऑप्शन होता है वो ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे। और क्लास कमेंट भी यहाँ आप अगर student चाहता है कि डायरेक्टली चैट करें उस स्ट्रीम वाले टैब में ही और दिखे, तो उसके लिए यहाँ से कमेंट करना होगा। यहाँ पे क्लिक करके आप पोस्ट कर सकते हैं। अब ये स्ट्रीम वाले टैब में teachers को भी दिखेगा। तो हम चलते हैं टीचर वाले टैब में। यहाँ पे मैं रिफ्रेश कर देता हूँ तो मुझे दिख पाएगा। देखिए ये कमेंट आया है, one class comment, thanks for file. आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं इसे म्यूट कर दिया जाए, जो इसका नोटिफिकेशन या ईमेल आपको ना मिले तो आप म्यूट कर सकते हैं। और इस क्लास का सेटिंग्स अगर चाहते हैं जो मात्र students बस देख पाएँ, कोई कमेंट ना कर पाएँ, तो इसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना होगा। ऐसा कि आपको पहले बताया गया था, आप क्लास डिटेल्स भी बाद में चेंज कर सकते हैं, तो यहाँ से आप क्लास की डिटेल्स चेंज कर सकते हैं और क्लास का डिस्क्रिप्शन भी लिख सकते हैं। और नीचे आपको जनरल जो ऑप्शंस मिलता है क्लास कोड का, यहाँ से आप इसे कॉपी कर सकते हैं और डिस्प्ले रिसेट रिसेट कर देने से आपको ये कोड बदल जाता है कुछ समय में। और इस कोड को शेयर कर देने से students इस कोड के ज़रिए आपके क्लास को ज्वाइन कर पाएंगे। और स्ट्रीम वाले ऑप्शन में students can post and comment पे जो अभी ये सिलेक्टेड है उसे आप बदल के ओनली teachers can post और कमेंट पे क्लिक कर देने से मात्र teachers ही पोस्ट या कमेंट कर पाएंगे, students नहीं कमेंट कर पाएंगे। और इसमें
बच्चे मात्र कमेंट कर पाएंगे।
और ये शो डिलीटेड आइटम्स यानी कि इसमें मात्र टीचर डिलीटेड आइटम्स देख पाएंगे। और नीचे मार्किंग का जो है सो ऑप्शन आपको मिल जाता है। अभी हम चलते हैं क्लास वर्क पे। क्लास वर्क वाले टैब पे आपको assignment और quiz assignment, questions, materials और Topics वाले ये सारे कई सारे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो आपको अगर कोई assignment देना है आपके क्लास को तो आप पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं और यहाँ आपको टाइटल दे देना है और इंस्ट्रक्शन, और इसमें भी आप फाइल अगर कोई ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, जैसे कि मैं अभी कर रहा हूँ हिंदी ग्रामर, और इंस्ट्रक्शंस आपको इसमें दे देना है और फाइल इसमें अटैच कर देना है। बाकी पहले Stream वाले में जिस प्रकार का था उसी तरह से इसमें भी है। तो यहाँ मैं अभी फाइल अपलोड करूँगा अपने पीसी से ही। अपलोड हो गया है और यहाँ आपको दाहिनी ओर क्लास जो है सो क्लास भी आप सेलेक्ट कर पाएंगे। अभी एक ही क्लास है तो इसलिए मेरा क्लिकेबल नहीं है वहाँ पे। और यहाँ पे भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं किन किन students को भेजना है, सारे students को या फिर अलग अलग मैनुअली आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे पॉइंट्स आपको नंबर में भी आप दे सकते हैं, मैं 50 कर देता हूँ। और ये ड्यू डेट में टाइम और डेट आप दे सकते हैं, जो लास्ट डेट कब तक का है। मैं 22 तारीख कर देता हूँ और टाइम में इतना जो है टाइम भी जो है सो आपको अभी मैं डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ। और ये हो गया मेरा, देखिए ड्यू डेट भी इसमें दिख रहा है, समय और टाइम, और टॉपिक भी इसमें आप अगर क्रिएट करना चाहें तो कर सकते हैं। और ये Topics के नीचे आपको रूब्रिक का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ आप क्रिएट कर सकते हैं रूब्रिक को और इसमें दे सकते हैं जो क्या-क्या क्राइटेरिया है और क्या-क्या उसके नियम हैं और क्या-क्या बाकी जो उन्होंने उन्होंने क्या-क्या करना है आपके students को, वो सारा इसमें डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं आप। और यहाँ पे आप अलग से ऐड भी कर सकते हैं और बाद में इसे सेव भी कर सकते हैं। ओके, तो ये था रूब्रिक का। तो मैं अभी रूब्रिक नहीं देना चाहता हूँ कुछ, तो इतने इतने पे ही रख के इसे असाइन कर दूंगा। आप इसे बाद में भी स्केड्यूल कर सकते हैं और सेव एज ड्राफ्ट भी कर सकते हैं बाद में करने के लिए। तो अभी मैं इसे असाइन कर देता हूँ और ये असाइन हो जाएगा। और students के classroom वाले टैब में भी ये सारा कुछ assignment क्रिएट हो गया होगा। अभी हम चलते हैं student वाले व्यू में। यहाँ क्लास वर्क पे students क्लिक करेंगे। देखिए इनको यहाँ पे तुरंत अपडेट हो गया है। ड्यू डेट टुमारो का दिख रहा है, हिंदी ग्रामर, और ये समय है, और यहाँ पे अपकमिंग जो दिख रहा है वो दिखेगा यहाँ पे। और कैलेंडर में भी बच्चे देख सकते हैं यहाँ से।
और टू डू वाली लिस्ट में भी दिखेगा जो उन्हें क्या क्या करना है टास्क। तो अभी हम चलेंगे क्लास वर्क पे और देखिए assignment हमारा आ गया है जो हमने students को भेजा था। यहाँ पे बच्चे क्लिक करके इसे पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं। अभी हम चलेंगे teachers वाले व्यू में और यहाँ से क्रिएट पे क्लिक करके आपको अभी कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं quiz assignment करने का, क्वेश्चंस पूछने का और मटेरियल अगर आप कुछ अपने क्लास में सेंड करना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं अपने क्लास के साथ, तो यहाँ से आप कर सकते हैं। और और बाकी जो आपने पहले से जो पोस्ट कर रखे हैं वो अगर आप फिर से उसी पोस्ट को यूज करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके उसे रीयूज कर सकते हैं। अभी मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ अपने क्लास में इस तरह से, तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन टाइप करना है, संज्ञा के कितने प्रकार होते हैं। ये मैंने क्वेश्चन टाइप कर लिया है और यहाँ पे क्वेश्चन का जो फॉर्म है वो यहाँ पे चूज करना होता है, तो मैं मल्टीपल चॉइस कर लेता हूँ। इसमें आपको ऑप्शंस देने होते हैं, जैसे कि पहले ऑप्शन में मैं डिजिट लिख दूंगा टू फोर सिक्स फाइव। यहाँ आप ऐड ऑप्शन पे क्लिक करके ऑप्शंस ऐड कर सकते हैं जितने चाहें, और इंस्ट्रक्शन भी आप इसमें दे सकते हैं, ऑप्शनल है लेकिन मैं इसे अभी छोड़ देता हूँ इंस्ट्रक्शंस को। और यहाँ आपको किस students को भेजना है वो यहाँ पे सेलेक्ट करने को मिल जाता है। इसमें पॉइंट्स दे देने हैं, मैं इसे पॉइंट्स दे देता हूँ दस। ड्यू डेट में भी अगर आप डेट और टाइम देना चाहें तो यहाँ से दे सकते हैं। टाइम ऑप्शनल है, डेट भी ऑप्शनल है, कोई इसका ज़्यादा आवश्यक नहीं होता है। अगर आप चाहते हैं ड्यू डेट भी दे दिया जाए तो उसके लिए काफ़ी यूजफुल होता है। ये टाइम और डेट मैंने दे दिया है टुमारो दस तीस में। और ये टॉपिक अगर आप यहाँ से क्रिएट करना चाहें तो क्रिएट कर लें। और students can see the class summary, और क्लास आपके जो क्लास का जो समरी होगा वो students देख पाएंगे। इस पर अनटिक कर देंगे तो वो फिर वो नहीं देख पाएंगे क्लास समरी। बस ये हो गया। और यहाँ से अगर आपको चाहते हैं फाइल भी कुछ अटैच किया जाए तो, और लिंक यूट्यूब वीडियोज़ या google ड्राइव से कोई फाइल आप यहाँ से कर सकते हैं। और आप यहाँ चाहते हैं कोई डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करके उन्हें और जो है सो ग्राफिक अच्छे तरीके से दिखाया जाए या फिर उन्हें समझने में आसानी हो पाए तो आप यहाँ से क्लिक करके कर सकते हैं। तो अभी मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ।
और यहाँ पे आप डायरेक्टली अभी कि अभी आस्क करना चाहते हैं, बच्चों को भेजना चाहते हैं ये क्वेश्चन, तो यहाँ से क्लिक करके आप भेज पाएंगे। यहाँ स्केड्यूल कर सकते हैं या फिर सेव ड्राफ्ट बाद में करने के लिए सेव ड्राफ्ट पे आपको क्लिक कर देना है। तो मैं अभी आस्क पे क्लिक कर देता हूँ और ये students को सेंड हो जाएगा क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन क्रिएटेड। अब मैं अब हम students वाले व्यू में चलेंगे। उसमें देखिए एक बार रिफ्रेश करूँगा और मुझे वो क्वेश्चन दिखने लग जाएगा क्लास classroom वाले टैब में। देखिए यहाँ पे मुझे क्वेश्चन आ गया है, ड्यू डेट भी यहाँ और समय भी यहाँ पे दिख रहा है। इस पर क्लिक करके students आंसर दे सकते हैं। इस पर क्लिक करके जैसे कि पांच प्रकार का होता है संज्ञा, तो इस पर क्लिक करके हैंड इन अभी पे क्लिक कर देगा तो आपको जो है सो टीचर को दिख जाता है जो इस student ने सौंप दिया है आंसर। बाद में students कोई अगर इसे सबमिट कर देने के बाद कोई इसमें चेंज नहीं कोई इसमें चेंज नहीं कर सकता है, इसलिए अभी हैंड इन कर देता हूँ मैं और ये हैंडिंग इन, ये हैंड हो गया है। अभी देखिए यहाँ पे दिख रहा है हैंडेड इन आंसर, ये कर दिया गया है। अब हम चलेंगे teachers वाले व्यू में। यहाँ पे देखेंगे, इस पर क्लिक करने के बाद आपको दिख जाता है वन हैंडेड इन, एक बच्चे ने जो है उससे आंसर दे दिया है। इस पर कौन वाले किस वाले पे लगाया है वो भी यहाँ पे दिख रहा है थोड़ा सा डार्क कलर में। देखिए उसमें वन पे क्लिक किया हूँ तो आ गया student का नाम और किस पे लगाया है वो भी दिख रहा है आपको। अगर आप इसे चाहते हैं इसे अंक दिए जाए कुछ, इसने मार्क दिया जाए, तो आप इस पर क्लिक करके मार्क दे सकते हैं। दस नंबर का मैंने इसे रखा था क्वेश्चन को, तो आप इसमें से कितना देना चाहते हैं, तो मैं दस दे देता हूँ, दस का दस। और रिटर्न यहाँ से भी आप क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से भी इसे रिटर्न कर देंगे। तो रिटर्न करते समय आपको प्राइवेट कमेंट भी करने का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप कमेंट कर सकते हैं तो वो बच्चा students देख पाएगा आपके इस कमेंट को और चेक कर सकता है आपने जो ग्रेड उन्हें दिए। रिटर्न कर देता हूँ मैं अभी बिना कमेंट के। रिटर्निंग वन सबमिशन रिटर्न। और देखिए student, अब हम चलते हैं students वाले व्यू में। यहाँ पे हम student वाले व्यू में आ गए हैं। यहाँ पे देखिए ये लिख के आ रहा है मार्क्ड, और व्यू क्वेश्चन पे क्लिक करते हैं तो आपको दिख जाता है मार्क दे दिया गया है कितना, देखिए दस में से दस और कोई कमेंट नहीं है। अगर आप चाहते हैं क्लास में कोई कमेंट किया जाए तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं और यहाँ से क्लास कमेंट और यहाँ से प्राइवेट कमेंट जो कि डायरेक्टली आपको टीचर को दिखेगा। और यहाँ से आप क्लिक करके व्यू योर वर्क पे यहाँ आपको टोटल आपका वर्क दिख जाता है, कौन कौन से जो है सो रिटर्न किए गए हैं आपके टीचर्स की ओर से, वो students को इस प्रकार से यहाँ दिखता है। देखिए ये अभी रिटर्न किया गया है टीचर्स की तरफ से मार्क दस में से दस। आइए ड्यू डेट दिख रहा है और ये क्वेश्चन यहाँ पे कौन कौन से क्वेश्चन असाइन किए गए हैं किस चीज़ के बारे में वो यहाँ पे आपको दिख जाता है और मिसिंग जो है वो भी और यहाँ पे ऑल। तो यह है क्लास वर्क students का। अभी हम चलते हैं teachers वाले व्यू पे। यहाँ आपको और भी मटेरियल भेजने का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से आप मटेरियल भेज पाएंगे। डिस्क्रिप्शन में और टाइटल लिख देना है और डिस्क्रिप्शन ऑप्शनल होता है इसका, और टॉपिक क्रिएट करके और student सेलेक्ट करके। अभी मैं इसे कट कर देता हूँ। और पीपल में आप जान चुके हैं students को ऐड करने का और teachers को ऐड करने का ऑप्शन। अगर आप चाहते हैं students को मेल करा जाए, यहाँ से आप ईमेल student कर सकते हैं और student पे सेलेक्ट करके यहाँ आपको उसको दिख जाता है पूरा ऑप्शन। देखिए क्या क्या उसे टास्क दे दिया गया है, ये क्वेश्चन दिया गया है और ये assignment और कौन कौन सा इस student ने हैंड किया है वो भी आपको दिख जाता है यहाँ पे। No work items in this filter, यहाँ अभी कुछ नहीं दिख रहा है और ऑल पे क्लिक कर देने से ये कुछ दिख रहा है, ये सब कुछ दिख रहा है। और ये चौथा टैब जो teachers को मिलता है मार्क्स का, और मार्क वाले टैब में आपको मार्किंग की सारी सुविधा मिल जाती है, मार्क देने की और जो जो मार्क अभी तक किया गया है मार्किंग वो सारा सुविधा इसमें आपको मिल जाता है। यहाँ से आप देख सकते हैं सबमिशन वगैरह सब, ये मार्क्ड और ये देने वाला अभी यहाँ से आप नंबर डिजिट करके रिटर्न कर सकते हैं। ये मार्क जो है सो उस student को भेज दिया जाएगा। प्रीवियसली यहाँ पे दिख रहा है दस का दस, अभी दस में से दो हो गया। ये था आज का एक छोटा सा वीडियो Google Classroom के बारे में। अगर आपको इसमें कोई समस्या है, कोई कन्फ्यूजन होता है तो आप कमेंट में कमेंट बॉक्स में टाइप करके पूछ सकते हैं अपना क्वेश्चन और आंसर दिया जाएगा आपको TechFront की तरफ से।